हेलो एवरीवन, मेरा नाम शौर्यकांत साहू है और आज मैं आपको बताऊंगा top ten badminton racket under two thousand rupees. तो गाइस इस टॉपिक के ऊपर मुझे फिर से बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे, तो मैं सोचा कि एक बार और इसके ऊपर वीडियो बना लेते। तो इसमें मेरा पहला रैकेट है वो है एपेक्स का Z-Ziggler। तो इसके स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो जो मटेरियल से बना है रैकेट वो ग्रेफाइट मटेरियल इसमें यूज़ हुआ है। हेडशेप की बात करूँ तो आइसोमेट्रिक हेडशेप देता है। बैलेंस पॉइंट एक हेड हैवी Badminton Racket है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम 38 LBS तक लगा सकते हो। तो गाइस यहाँ मेरा मानना है कि आप 30 LBS से कम लगाओ। अगर आप एक क्लब प्लेयर हो या इंटरमीडिएट प्लेयर हो तो आप 23 से 27 LBS तक लगा सकते हो। उसके बाद मैं इसके शाफ्ट की बात करूँ तो आप इसमें मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है, ग्रिप साइज G2 देता है और overall weight of the racket 84 gram है। तो फाइनली मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो आपको टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास मिल जाएगा। तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ जाके ले सकते हो। तो गाइज़ अगर आप ऑनलाइन ले रहे हो तो प्राइस थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है समय के हिसाब से। सो गाइस जो मेरा सेकंड रैकेट है वो लीनिंग का G four super light three seven zero zero है। मटेरियल इसमें जो यूज़ हुआ है वो फुल हाई कार्बन यूज़ हुआ है। हेड शेप आइसोमेट्रिक देता है। बैलेंस पॉइंट एक हेड हैवी Badminton Racket है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम थर्टी LBS तक लगा सकते हो। शाफ्ट मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip size H two and overall weight of the racket की बात करूँ तो 78 ग्राम में मिल जाएगा और इसका प्राइस है वो आपको एटीन हंड्रेड एंड एटी रुपीज़ में मिल जाएगा। तो क्या जो Li-Ning G four super light है उसमें इस सीरीज़ में आपको पाँच छः रैकेट देखने को मिलेंगे जो three five zero zero, three six zero zero, three seven zero zero ये ऑलमोस्ट सेम है, ये 78 ग्राम है, हेड हैवी Badminton Racket है। Three eight zero zero, three nine zero zero में आपको बस एक ग्राम लाइक 79 ग्राम का वेट है रैकेट का और इवन बैलेंस Badminton Racket है। इस सीरीज़ में एक और नया रैकेट आया है वो Li-Ning G four super light max nine है, उस तो वो भी एक नया रैकेट है, तो उसका भी मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो गाइस जो मेरा थर्ड रैकेट है वो योनेक्स का नैनो रे लाइट 89 है। मटेरियल की बात करूँ तो इसमें कार्बन ग्रेफाइट यूज़ हुआ है, हेड शेप आइसोमेट्रिक देता है, बैलेंस पॉइंट ये एक हेडलाइट और इवन बैलेंस के बीच में लाई करता है। साथ साथ शाफ्ट की बात करूँ तो मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम थर्टी LBS तक लगा सकते हो। ग्रिप साइज जी फोर है and overall weight of the racket is seventy seven gram. Finally price की बात करूँ तो सेवनटीन हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। सो गाइस जो हमारा फोर रैकेट है वो Apacs Finapi 232 है। मटेरियल की बात करूँ तो कार्बन ग्रेफाइट इसमें यूज़ हुआ है। हेड शेप आइसोमेट्रिक देता है। बैलेंस पॉइंट एक हेड हैवी Badminton Racket है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एट LBS तक लगा सकते हो। तो गाइस फिर से मैं बोलूँगा कि थर्टी LBS के कम ही लगाना। साथ ही साथ शाफ्ट की बात करूँ तो मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip size G two and overall weight of the racket is eighty seven gram. तो एंड फाइनली प्राइस की बात करूँ तो आपको ये एटीन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। सो गाइस जो मेरा फिफ्थ रैकेट है वो योनेक्स का आर्क सेबर 71 लाइट है। इसमें जो मटेरियल यूज़ हुआ है वो कार्बन ग्रेफाइट है। बैलेंस पॉइंट की बात करूँ तो ये एक हेड लाइट Badminton Racket है। हेड शेप आइसोमेट्रिक देता है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम थर्टी LBS तक लगा सकते हो।
ग्रिप साइज की बात करूँ तो ये जी फोर इसका grip size and overall weight of the racket is seventy seven gram. And finally price की बात करूँ तो आपको सेवनटीन हंड्रेड एंड नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा ये। सो गाइस जो मेरा सिक्स रैकेट है योनेक्स का मसल पावर 29 लाइट है। इसमें जो मटेरियल यूज़ हुआ है वो ग्रेफाइट हुआ है। हेडशेप की बात करें तो आइसोमेट्रिक हेडशेप देता है। बैलेंस पॉइंट एक हेड हैवी और इवन बैलेंस के बीच में लाई करता है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम 24 एल तक लगा सकते हो। शाफ्ट की बात करें तो मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip size G four and overall weight of the racket is three U जो कि 85 से 89 ग्राम के बीच में है। फाइनली ओवरऑल प्राइस की बात करूँ रैकेट की तो आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का अराउंड मिल जाएगा। तो क्या इसमें एक नया मॉडल भी आया है, उसका स्ट्रिंग टेंशन बस थर्टी एल तक है। सो गाइस जो मेरा सेवन्थ रैकेट है वो लीनिंग का टर्बो एक्स सेवेंटी जी फोर है। इसमें जो मटेरियल यूज़ हुआ है वो कार्बन ग्रेफाइट है। हेडशेप की बात करें तो आइसोमेट्रिक हेडशेप देता है। बैलेंस पॉइंट एक हेड हैवी Badminton Racket है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एल तक लगा सकते हो। शाफ्ट की बात करो तो फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है, grip size S one and overall weight of the racket is 85 से 87 ग्राम के बीच में मिल जाएगा। फाइनली प्राइस की बात करूँ तो थर्टीन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। तो क्या इसी सीरीज़ में आपको दो रैकेट है जिसमें किटबैग फ्री मिल रहा है। आ, वो दोनों रैकेट है, एक है लीनिंग का टर्बो एक्स नाइन्टी टू और एक्स एटी टू, इसमें किटबैग साथ में रैकेट के साथ फ्री है। सो गाइस जो मेरा एट्थ रैकेट है वो योनेक्स का NanoFlare Drive है। इसके जो मटेरियल यूज़ हुआ है वो ग्रेफाइट है। Head shape isometric, balance point एक हेडलाइट और इवन बैलेंस के बीच में लाई करता है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम 28 एल बी एस तक लगा सकते हो। शाफ्ट की बात करूँ तो फ्लेक्सिबल एंड मीडियम फ्लेक्सिबल के बीच में लाई करता है। साथ ही साथ ग्रिप साइज जी फोर है and overall weight of the racket is 84 gram. And final price की बात करूँ तो नाइनटीन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। तो गाइस जो मेरा नाइन्थ रैकेट है वो लीनिंग का सुपर सीरीज एट जी फाइव है। मटेरियल जो इसमें यूज़ हुआ फुल कार्बन ग्रेफाइट है। हेड शेप आइसोमेट्रिक देता है। बैलेंस पॉइंट एक हेड हैवी Badminton Racket है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एल बी एस तक लगा सकते हो। शाफ्ट की बात करूँ तो मीडियम फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है। Grip size H two and overall weight of the racket is eighty five से एटी नाइन ग्राम में मिल जाएगा। फाइनली प्राइस की बात करूँ तो आपको ये थर्टीन हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़ में मिल जाएगा। सो गाइस जो मेरा टेंथ रैकेट है वो लीनिंग का टर्बो 99 है, ये जो कि न्यूली लॉन्च हुआ है। इसके मटेरियल की बात करूँ तो कार्बन ग्रेफाइट इसमें यूज़ हुआ है। हेड शेप आइसोमेट्रिक देता है। बैलेंस पॉइंट एक हेड हैवी Badminton Racket है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एल बी एस तक लगा सकते हो। शाफ्ट की बात कर लो तो फ्लेक्सिबल इसका शाफ्ट है, ग्रिप साइज एस वन देता है and overall weight of the racket is eighty four gram. Finally price की बात करूँ तो सिक्सटीन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। तो गाइस ये थे हमारे top ten badminton racket under two thousand rupees. इसके अलावा भी मैंने पांच रैकेट नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहां जाके वो भी देख सकते हो। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। एंड आपको कोई भी डाउट है बैडमिंटन से रिलेटेड तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें या इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हैं।